नमस्कार दोस्तों, Yogesh Technical में आपका फिर से बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम एक 500 लीटर के hard top type deep freezer के अंदर नई पाइप डालेंगे तथा नई पाइप डालते हुए आपको किन किन बातों का ख्याल रखना ज़रूरी है, ये सभी बातें हम इस वीडियो के माध्यम से करेंगे। और आप इस कंप्रेसर की जगह जो इस डीप फ्रीजर में लगा हुआ है अन्य कौन से कंप्रेसर लगा सकते हैं वो भी मैं आपको बताऊंगा। अगर आप इस लाइन में नए हैं तो वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा। अगर आप परिपक्व हैं तो आप वीडियो को स्किप कर सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको यह बात बता देना चाहता हूं कि मुख्यतः हम डीप फ्रीजर के अंदर जो एपरेटर की नई पाइपिंग करते हैं उनका जो डाया होता है वो लगभग 3/8 या फिर 5/16 का डाया होता है। लेकिन आज हम इस डीप फ्रीजर के अंदर क्वार्टर की पाइप नहीं डालेंगे। ऐसा आपने कई बार बोला है कि हमें क्वार्टर की पाइप का कोई डाटा उपलब्ध करवा दीजिए, लेकिन मैं आपको यह बात बता देना चाहता हूं कि अगर आप किसी भी डीप फ्रीजर में क्वार्टर की पाइप को डाल रहे हैं तो उसमें आपको उसकी कैपिलरी नंबर में कुछ फेरबदल करना होगा। मैं वो आपको वीडियो के मध्य बताता चलूँगा। अभी आप जो सामने देख रहे हैं यह एक 500 लीटर का hard top type deep freezer है ब्लू स्टार कंपनी का। इसकी जो इंटरनल पाइप है वो लीक हो चुकी है, इसका हमने कंफर्मेशन कर लिया है दो बार लगभग इसमें नाइट्रोजन का प्रेशर डालकर। आप जब भी किसी डीप फ्रीजर पर काम करते हैं तो आप पहले यह श्योर कर लीजिए कि हाँ इसकी पाइपिंग ही लीक है और उसके बाद ही पाइपिंग कीजिए। आप पाइपिंग करते हुए अगर क्वार्टर की पाइप आप नहीं डाल रहे हैं तो आसानी से यह बेंड हो जाती है, इसमें ज़्यादा प्रॉब्लम आपको नहीं आएगी अगर आप नए हैं इस लाइन में। हाँ, 3/8 या फिर 5/16 की पाइप को बिछाते हुए अक्सर काफ़ी प्रॉब्लम आती है उसकी बेंडिंग में। इसलिए आप जब भी किसी पाइप को नहीं डालें किसी भी डीप फ्रीजर में तो कोशिश कीजिए कि आप उसके जो बैंड हैं वो थोड़े से लंबे कीजिए, इतने भी लंबे नहीं कि आपकी पाइप की लेंथ छोटी पड़ जाए और इससे आपके कंप्रेसर को प्रॉब्लम आना शुरू हो जाए। आपको लगभग उतनी ही लेंथ डालनी होगी जितनी रिक्वायर्ड है, यानी कि जितनी हमें उसमें डालना ज़रूरी है, तभी वो कूलिंग आ पाएगी। इसमें हमने एक सुराख कर लिया है इसके स्टेप में, वहाँ से हमने पाइप के एक सिरे को निकाल दिया है जिसका उपयोग हम सेक्शन के रूप में करेंगे। और आप पाइपिंग करते हुए स्प्रिंग बेंडर का इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आप इस मामले में परिपक्व हैं या आपका अभ्यास काफ़ी हो चुका है तो आप सिंपल हाथों से भी बेंड कर सकते हैं, लेकिन आपको ध्यान रखना है कि पाइप कहीं से भी पंच नहीं हो जाना चाहिए, नहीं तो आपको काफ़ी प्रॉब्लमें आ सकती है। इससे आपको वहाँ से पाइप को काटकर ज्वाइंट पे लगाना पड़ सकता है। तो जो हमने पाइप का एक सिरा बाहर निकाल दिया है, अब हम इसको ऊपर से 2 या 3 उंगल छोड़ के हम पाइपिंग करना शुरू करेंगे और काफ़ी धैर्य से आपको यह कार्य करना है। इसके लिए आपको एक हेल्पर की मदद अवश्य लेनी होगी, यह आपको ध्यान में रखना है, क्योंकि दोस्तों जो हम पाइप का रोल यूज़ कर रहे हैं वो काफ़ी बड़ा होता है और लगभग इसमें 50 फुट के आसपास पाइप होती है, इसलिए आपको ध्यान से ही पाइप को बैंड करते जाना है। आप देख सकते हैं काफ़ी सफाई से टेक्नीशियंस यह कार्य कर रहा है। आपको पाइप स्टेबल करने के लिए फौरी तौर पे विकल्प के लिए आप किसी कैचर गिट का इस्तेमाल कर सकते हैं, नहीं तो इसके लिए आपको कुछ पत्तियों की ज़रूरत पड़ेगी जो मैं आपको आगे अभी वीडियो में दिखाता हुआ चलूँगा। और आपको ध्यान से ही पाइपिंग करनी है। कोशिश कीजिए कि पाइप को बैंड या मोड़ते हुए कोई भी डेंट या फिर कोई पंच पाइप में नहीं आना चाहिए, ये आपको ध्यान रखना है। तो दोस्तों मैं आपको इसका ओरिजिनल पाइपिंग डाटा भी बता देता हूं। अगर आप 500 लीटर hard top type deep freezer में नई पाइपिंग करने जा रहे हैं तो अगर उस डीप फ्रीजर का जो कंडेंसर है वो एयर कूल्ड टाइप है, जैसा आपने इस वीडियो की शुरुआत में देखा, तो आपको इसमें 85 फुट पाइप आपको नई डालनी होगी जिसका साइज होगा 3/8। मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि हम अक्सर बड़ी पाइपिंग यानी कि मोटी पाइपिंग बिछाने से बचते हैं क्योंकि उसको मोड़ने में काफ़ी परेशानी आ जाती है, इसलिए हम क्वार्टर की पाइप को तरजीह देते हैं। तो दोस्तों अगर आप क्वार्टर की पाइप को बिछाने जा रहे हैं तो इसकी आपको लंबाई ज़्यादा करनी पड़ सकती है, ये आपको ध्यान में रखना है, नहीं तो कूलिंग नहीं हो पाएगी। और अगर आप इसमें कंडेंसर भी नया लगाने जा रहे हैं तो आप इसमें 12 गुना 12 गुना 3 रो का कंडेंसर इसमें नया लगा सकते हैं जो कि एयर कूल टाइप होना चाहिए। और इसमें अगर आप कैपिलरी इस्तेमाल करेंगे वो आपकी 0.044 8 फीट कैपिलरी आप इसमें इस्तेमाल कर सकते हैं अगर आप 3/8 की पाइप 85 फुट बिछा रहे हैं 500 लीटर के डीप फ्रीजर में। और आप इस पर जब कैचर गीटी लगाएं तो हथौड़े के साथ कार्य करते हुए आपको ध्यान रखना है कि कभी हथौड़ी हमारी पाइप के ऊपर ना लग जाए, नहीं तो आपकी सारी मेहनत बेकार चली जाएगी। इसलिए इस काम में काफ़ी सावधानी का इस्तेमाल करना होता है। दोस्तों जो लंबा वाला साइड डीप फ्रीजर है, हम वहाँ पर जो पाइपिंग करेंगे वो हॉरिजॉन्टल टाइप में करेंगे, यानी कि लंबाई वाली साइड से हम लंबी ही पाइपिंग डालेंगे। छोटे वाली जो साइड है वहाँ पर आप वर्टिकल पाइपिंग कर सकते हैं। अब हम पाइप को सपोर्ट करने के लिए, यानी कि जो हमने कोयलिंग की है उसको सपोर्ट करने के लिए पत्तियों के द्वारा हम इसे फिक्स कर रहे हैं। जो पत्तियां हम यूज़ कर रहे हैं हम वो एक पुराने ख़राब फ्रीजर की काट कर बनाई गई हैं और फिर ड्रिल के द्वारा सुराख करने के बाद हम इसे रिप्ट मशीन के द्वारा टाइट किए जा रहे हैं, जो कि अच्छी फिनिशिंग के साथ हो पा रहा है। अगर आपके पास इससे अच्छा बेहतर विकल्प है तो आप उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। तो दोस्तों वो ओरिजिनल डाटा मैंने आपको बताया, लेकिन जो मैंने डाटा आपको बताया वो आप एयर कूल्ड कंडेंसर के साथ ही इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसा कि अभी मैं आपको बता रहा था कि वीडियो की शुरुआत में आपने इसका जो कंडेंसर देखा होगा वो एयर कूल्ड टाइप था, यानी कि पंखे के द्वारा जिसे ठंडा किया जाता है। अब मैं आपको स्किन टाइप कंडेंसर अगर आपके डीप फ्रीजर में है तो उसके लिए आपको किन किन पाइपों का इस्तेमाल करना होगा और कौन सा कैपिलरी नंबर इस्तेमाल करना होगा वो बातें मैं आपको बता रहा हूँ। आप कॉपी पेन लेकर नोट कर लीजिए।
तो दोस्तों अगर आपके डीप फ्रीजर में स्किन टाइप कंडेंसर है, यानी कि उसकी बॉडी के अंदर ही कंडेंसर है, तो आपको 140 फीट एपरेटर की पाइप का इस्तेमाल करना होगा। लेकिन यहाँ पर इसका साइज बदल जाएगा, इसके लिए आपको 140 फीट पाइप का इस्तेमाल करना होगा और जिसका साइज होगा 5/16 का। यह आपको ध्यान रखना है। अगर स्किन टाइप कंडेंसर आपके डीप फ्रीजर में है, 500 लीटर hard top type deep freezer की मैं बात कर रहा हूँ, यह आपको ध्यान में रखना है। दोस्तों एक ज़रूरी बात, अगर आप इस फील्ड में नए हैं और किसी टूल को लेना चाहते हैं, उसके बारे में जानना चाहते हैं, तो डिस्क्रिप्शन में मैंने काफ़ी लिंक दी है, वहां जाकर आप उस टूल के बारे में जान सकते हैं या फिर वहां से उसे खरीद भी सकते हैं। अब मैं बात करता हूं स्किन टाइप। अगर आपका डीप फ्रीजर है, यानी कि जो कंडेंसर उसका स्किन टाइप है, तो आप इसमें अगर कंडेंसर लगाना चाहते हैं या इसका कंडेंसर लीक है, तो आप इसमें 15 फीट 5/16 की पाइप का कंडेंसर अलग से यूज़ करेंगे जो पंखे के द्वारा ठंडा होता है, और उसमें 1/4 की पाइप का आप 140 फुट कंडेंसर आप लगा सकते हैं अगर आपका 500 लीटर का hard top type deep freezer है, अगर वो लीक हो गया है तो। यह था डाटा दोस्तों 500 लीटर डीप फ्रीजर का स्किन टाइप कंडेंसर के साथ। दोस्तों हमारा एक रोल कंप्लीट हो चुका है जो कि 50 फीट का था। अब हम दूसरे रोल को ब्रेज कर रहे हैं और पाइपिंग को आगे कंटिन्यू करते जाएंगे। तो दोस्तों अगर आपका स्किन टाइप कंडेंसर है 500 लीटर के डीप फ्रीजर में, तो आप उसमें जो कैपलरी इस्तेमाल करेंगे वो आपकी 0.031 13 फुट की लेंथ उस कैपलरी की होगी। अब आप देख सकते हैं हमने लगभग डीप फ्रीजर के अंदर पाइपिंग को कर दिया है। हमने जो छोटी साइड है वहाँ पर हमने वर्टिकल पाइप की है और जो लंबी साइड है वहाँ पर हॉरिजॉन्टल टाइप पाइप की है। आपको काफ़ी ध्यान से बिल्कुल बिना पंच किए हुए ही पूरी पाइपिंग को कंप्लीट करना है, यह ध्यान में आपको रखना है। तो दोस्तों हमारी पाइपिंग की जो प्रक्रिया थी वो लगभग पूरी हो चुकी है। अब हमने उपकरण को वैक्यूम पर लगा दिया है। कोशिश कीजिए कि आप उपकरण को दोनों साइड से वैक्यूम करें, यानी कि लो प्रेशर लो साइड से और हाई साइड से। इस विषय पर मैंने वीडियो बनाए हुए हैं, आप जाकर उन्हें देख सकते हैं। और कोशिश कीजिए कि अगर आप 1/4 की पाइप का इस्तेमाल कर रहे हैं उपकरण पर, तो कम से कम 100 फुट से लेकर 110 फुट तक की पाइप आप अवश्य ही उस डीप फ्रीजर में करें, ये आपको ध्यान रखना है। लेकिन मैं आपको एक बात और बता देना चाहता हूं कि अब तक मैंने जो आपको कैपिलरी नंबर बताए थे वो आपकी 3/8 और 5/16 की पाइपिंग के साथ थे। अगर आप 1/4 यानी क्वार्टर की पाइप का इस्तेमाल कर रहे हैं तो आपको अपना कैपिलरी नंबर बदलना होगा। इसलिए आपको इसमें 40 नंबर की कैपिलरी इस्तेमाल करनी होगी और लगभग 8 और 9 फुट के आसपास ही आपको वो कैपिलरी इस्तेमाल करनी है। ये आपको ध्यान रखना है। अगर आप 1/4 फुट की पाइप का इस्तेमाल कर रहे हैं, 1/4 साइज़ की पाइप का आप इस्तेमाल कर रहे हैं, तो आपको यह कैपिलरी नंबर बदल देना होगा जो मैंने आपको अभी बताया। और दोस्तों अगर आपको यह कंप्रेसर नंबर नहीं मिल पा रहा जो इसमें लगा हुआ है, तो आप इसकी जगह TPH 2415 YFS लगा सकते हैं, या फिर आप KCN 415 LAG compressor आप लगा सकते हैं, या फिर AE 2415 भी आप लगा सकते हैं इसकी जगह, या फिर K325 CZ1 आप इसमें लगा सकते हैं इस कंप्रेसर की जगह, या फिर आप E1130 CZA लगा सकते हैं, या फिर आप K325 CZ1 भी कंप्रेसर आप लगा सकते हैं। तो दोस्तों इनके जो डिस्प्लेसमेंट है वो लगभग समान है और आप देख सकते हैं कि कूलिंग आना शुरू हो चुकी है और लगभग आधे हिस्से में कूलिंग हो चुकी है। तो दोस्तों आपको ध्यान रखना है, अगर आप क्वार्टर की पाइप का इस्तेमाल कर रहे हैं तो आपको 40 नंबर कैपिलरी का इस्तेमाल करना होगा और 8 फुट के लगभग वो आपको इस्तेमाल करनी होगी। अगर आप 3/8 या फिर 5/16 की कैपिलरी का इस्तेमाल कर रहे हैं तो आपको कैपिलरी चेंज करने की ज़रूरत नहीं है। जो मैंने आपको बताई है आप उसे लगा दीजिएगा। वीडियो को लाइक और शेयर अवश्य कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना भी मत भूलिएगा और मैं आपको आगे भी ऐसे ही ज्ञानवर्धक वीडियो आपके लिए लाता रहूँगा। और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कीजिएगा ताकि आपको नया वीडियो जल्द से प्राप्त हो सके। धन्यवाद।